सखी सैया तो खूबई कमात है, महंगाई डायन खाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, लगता है जल्द ही यह गीत ज़्यादातर भारतीय गृहिणियों के जुबान पे होगा। समाचार खबरों की माने तो जल्द ही जीएसटी के स्लैब रेट में ऐसा बदलाव आ सकता है जो मिडिल क्लास की कमर तोड़कर रख देगा। तो चलिए जानते हैं डिटेल में क्या है यह पूरा मामला। सबसे पहले यह जानते हैं कि वर्तमान में जीएसटी का क्या स्ट्रक्चर है। तो फ़िलहाल अभी जीएसटी में चार स्लैब हैं, पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत। अनपैकेज्ड और unbranded food and dairy items को जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया है, जबकि इसेंशियल आइटम्स और पैकेज्ड फूड आइटम्स इन्हें पाँच प्रतिशत के ब्रैकेट में रखा गया है। वहीं प्रोसेस्ड फूड आइटम्स जैसे बटर, घी, जूस, जूते वगैरह को बारह प्रतिशत की कैटेगरी में रखा गया है। Toothpaste, soap, oil, mobile phone, insurance premium वगैरह को अठारह प्रतिशत के ब्रैकेट में रखा गया है और अन्य luxury items and sin goods इनको अट्ठाईस प्रतिशत के कैटेगरी में रखा गया है। अब यह बड़ा बदलाव क्या होने जा रहा है, चलिए यह जानते हैं। तो संभावना यह जताई जा रही है कि GST council की अगली मीटिंग में पाँच प्रतिशत के minimum slab को ख़त्म कर दिया जाएगा और इस पाँच प्रतिशत के minimum slab को बढ़ाकर आठ प्रतिशत का minimum slab कर दिया जाएगा। साथ ही साथ यह भी संभावना है कि कई सारे ऐसे आइटम्स जो अभी जीएसटी फ्री हैं उन्हें भी जीएसटी के दायरे में ला दिया जाएगा। आइए अब यह जानते हैं कि इस बदलाव के पीछे का कारण क्या है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि 1 जुलाई 2017 को जीएसटी का कानून लाया गया था और उस वक्त कई सारी राज्य सरकारें इसके लिए तैयार नहीं थीं। तो इन राज्य सरकारों को मनाने के लिए केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को यह वादा किया कि वह पाँच साल तक जीएसटी की वजह से राज्य सरकारों को होने वाले लॉस को कंपनसेट करेगी और यह पाँच साल की अवधि जून 2022 में ख़त्म होने जा रही है। इसे देखते हुए पिछले साल GST council ने कर्नाटका के मुख्यमंत्री बसवराज bommai के नेतृत्व में एक कमेटी का गठन किया था और इस कमेटी का काम जीएसटी रेवेन्यू को बढ़ाने के नए-नए तरीके सुझाना था। अब खबर यह निकल के आ रही है कि संभावना है कि यह कमेटी अपने रिपोर्ट में निम्नलिखित सुझाव दे सकती है। तो पहली संभावना यह है कि पाँच प्रतिशत के GST slab को ख़त्म करके minimum slab आठ प्रतिशत कर दिया जाए और सारे पाँच प्रतिशत कैटेगरी में आने वाले आइटम्स का नया रेट आठ प्रतिशत हो जाएगा।
दूसरी संभावना यह है कि पाँच प्रतिशत GST Slab को ख़त्म करके तीन प्रतिशत और आठ प्रतिशत के नए स्लैब बना दिए जाएंगे, जहां ज़्यादातर आइटम आठ प्रतिशत कैटेगरी में चले जाएंगे और कुछ आइटम तीन प्रतिशत कैटेगरी में आ जाएंगे। तीसरी संभावना यह है कि पाँच प्रतिशत GST Slab को ख़त्म कर दिया जाए और तीन स्लैब आठ प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत के बना दिए जाएं। पाँच प्रतिशत वाले आइटम आठ प्रतिशत में चले जाएंगे, बारह प्रतिशत वाले आइटम अट्ठारह प्रतिशत में चले जाएंगे और अट्ठाईस प्रतिशत वाले आइटम अट्ठाईस प्रतिशत में ही रहेंगे। तो ऐसा क्या क्यों जा रहा है? तो अभी करंट एनालिसिस में ये पाया गया है कि राज्य सरकारों को एक लाख करोड़ का नुकसान होता है और एनालिसिस से यह पाया गया कि अगर पाँच प्रतिशत वाले आइटम्स का स्लैब एक प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो रेवेन्यू में अतिरिक्त पचास हज़ार करोड़ की एडिशन होगा, जिसके वजह से ए, ऐसा सोचा गया कि अगर पाँच प्रतिशत से आठ प्रतिशत किया जाए तो डेढ़ लाख करोड़ का फ़ायदा होगा और जिससे राज्य सरकारों को कंपनसेशन आराम से मिल जाएगा और केंद्र सरकार को एडिशनल कंपनसेशन देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके पीछे का लॉजिक अभी यह सोचा जा रहा है। अब अंतिम निर्णय क्या निकल कर आता है, या तो इस महीने के अंत में या अगले महीने के आरंभ में होने वाली GST council की मीटिंग में ही पता चलेगा। तो दोस्तों, इस बदलाव के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। ऐसे समय में जब इन्फ्लेशन खुद ही काफ़ी बढ़ा हुआ है, तेल के दाम आसमान छू रहे हैं, आपको क्या लगता है, क्या GST Slab में यह फेरबदल उचित होगा?